नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves. तो चलिए आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं भारतीय कर प्रणाली, ठीक है। इंडियन जो Tax सिस्टम है उसके बारे में हम यहाँ पे विस्तार से जानेंगे और ये होता क्या है इसके संबंध में सारी चीज़ें यहाँ पे हम जानेंगे। इसके अलावा आपको ये देखने को मिलेगा MPPSC मेंस के अंतर्गत Paper-2 के बी के अंतर्गत यूनिट फर्स्ट में ये टॉपिक आपको देखने को मिलेगा। तो ये हमारा जो है indian economy से रिलेटेड यहाँ पे टॉपिक चल रहा है, जिसके अंतर्गत हमने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे कवर कर चुके हैं। और अभी हम जो देखने वाले हैं भारतीय कर प्रणाली यानी कि Tax सिस्टम है इंडिया के अंतर्गत, टैक्स कितने प्रकार के होते हैं, जीएसटी क्या होता है, ठीक है, काला धन और काले धन को दूर करने के उपाय, बहुत सारी चीज़ें इसके अंतर्गत देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको हम। सबसे पहले आपको देखने मिलेगा टैक्स, यानी कि जो कर है वो होता क्या है, कर या टैक्स इसको बोला जाता है। मतलब यहाँ हम बोल सकते हैं गवर्नमेंट, जिसकी अगर बात करें तो गवर्नमेंट यानी कि सरकार, सरकार को दिया गया एक अनिवार्य भुगतान होता है ये, जो क्या करता है, करदाता द्वारा प्रत्यक्ष लाभ प्राप्ति की आशा के बिना दिया जाता है। और आधुनिक अर्थशास्त्र, प्रत्यक्ष लाभ का मतलब जैसे करदाता कोई टैक्स देता है तो उसके बदले में उसको प्रत्यक्ष लाभ यहाँ पे नहीं मिलता, परंतु इनडायरेक्ट तरीके से उसको लाभ मिलता है, तो उसी के लिए यहाँ पे उसको कर चुकाना होता है। और आधुनिक अर्थशास्त्र कर को आय के पुनर्वितरण की एक व्यवस्था के रूप में परिभाषित करता है। सरकार द्वारा इसलिए जो है मतलब कर इसलिए लगाए जाते हैं ताकि वह सार्वजनिक खर्च से संबंधित यानी कि लोक कल्याण के लिए बहुत सारे काम कर सके और जो सार्वजनिक खर्च से संबंधित दायित्व है उनका निर्वहन यहाँ पे कर सके। तो हम सबसे पहले देखेंगे, देखिए गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट मतलब सरकार, और यहाँ जो है उसके द्वारा एक Tax सिस्टम यानी कि कर प्रणाली यहाँ लागू होती है और ये जनता के अंतर्गत हमको देखने को मिलती है। जनता से ये जो है टैक्स वसूला जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, और साथ में आउटपुट क्या निकल कर आता है, आउटपुट देखने को मिलता है कल्याणकारी राज्य की। मतलब जो कर है, कर का प्रयोग जो गवर्नमेंट है वो किस लिए करती है, वेलफेयर स्टेट का निर्माण करने या कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए इसका जो है क्रियान्वयन किया जाता है Tax सिस्टम का इंडिया के अंतर्गत। अब यहाँ देखिए आपको करारोपण यानी कि कर के आरोपण के उद्देश्य देखने को मिलेंगे। तो तीन प्रकार से हम देख सकते हैं, जैसे अर्थव्यवस्था का नियमन करना, ठीक है, अर्थव्यवस्था का नियमन करने के लिए यहाँ पे कर को लगाया जाता है। दूसरा हम देखें तो राजस्व की प्राप्ति इससे होती है, जिससे अन्य जो चीज़ें हैं वो एग्जीक्यूट होती है देश के अंदर। और नेक्स्ट जो है आय का पुनर्वितरण, जैसे कि हमने अभी डेफिनेशन में बात की, आय के पुनर्वितरण के लिए जो है कर सिस्टम या Tax सिस्टम को यहाँ पे आरोपित किया जाता है। तो ये चीज़ें हमको देखने को मिलती है करारोपण यानी कर के आरोपण के कुछ उद्देश्य है। अब कर प्रणाली के जो प्रकार है वो हमको अलग-अलग देखने को मिलते हैं, अलग-अलग प्रकार से, मतलब जो अलग-अलग वर्किंग है उसके हिसाब से देखें तो कर प्रणाली के प्रकार देख सकते हैं। देखिए एक तो होता है प्रगतिशील, एक होता है प्रगत प्रतिगामी, एक होता है समानु-, समानुपातिक और एक होता है अवक्रमिक। तो ये चारों प्रकार हमको देखने को मिलेंगे, जिसमें से पहले प्रकार की बात करें तो प्रगतिशील जो कर प्रणाली है वो क्या होती है, इसको बोला जाता है प्रोग्रेसिव, ठीक है, इसको क्या बोला जाता है, प्रोग्रेसिव कर प्रणाली इसको बोला जाता है, ठीक है, प्रोग्रेसिव Tax सिस्टम इसको बोला जाता है। और ज-, जब हम अगर बात करें कर योग्य जो राशि होती है, कर योग्य जो राशि होती है यानी टैक्सेबल जो पे करने योग्य राशि होती है, उसमें वृद्धि होने के साथ साथ क्या होता है, उस पर लगने वाले कर की दर भी यहाँ पे बढ़ते जाती हैं।
मतलब जब आय जो है जिस पे कर लगाना है वो अगर बढ़ती है और उसके साथ साथ में अगर टैक्स भी बढ़ते जाता है तो इसे क्या बोलेंगे, इसे प्रगतिशील कर प्रणाली कहा जाता है। और इस स्थिति में निर्धन व्यक्ति को कम दर से तथा धनी व्यक्ति को ऊंची दर पर कर चुकाना होता है। जैसे आय की अगर बात करें तो इनकम टैक्स जो लगता है वो ज़्यादा कमाने वाले पर ज़्यादा लगेगा, कम कमाने वाले पर कम लगेगा, और कम कमाया जाए तो वो उसमें कर नहीं लगेगा। तो इस प्रकार का कर जो है यहाँ पर प्रगतिशील कर प्रणाली के अंतर्गत देखने को मिलता है। दूसरा देखिए प्रतिगामी कर प्रणाली। प्रतिगामी मतलब क्या होता है, रिग्रेसिव, रिग्रेसिव टैक्स सिस्टम यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है, रिग्रेसिव टैक्स सिस्टम इसको बोला जाता है और यह प्रगतिशील कर प्रणाली के ठीक विपरीत काम करता है। किसके? प्रगतिशील के ठीक विपरीत यहाँ पे काम करता है। अर्थात हम बोलें तो जब कर योग्य राशि में वृद्धि होने के साथ साथ उस पर लगने वाले कर की दर जो है कम होते जाती है तो इसे प्रतिगामी कर प्रणाली कहा जाता है। मतलब इस स्थिति में क्या होता है, कर का भार निम्न आय वर्ग पर अधिक पड़ता है, तो ये हमको देखने को मिलता है। इसके ठीक विपरीत होता है यहाँ पर प्रगतिशील का उल्टा क्या होता है, प्रतिगामी होता है, यानी कि जब आय यहाँ बढ़ते जाती है तो उसका जो कर है वो कम होते जाता है, यानी कि निम्न आय वाले जो वर्ग वाले जो व्यक्ति है उन पर कर की जो भार है वो अधिक देखने को मिलता है। किस पर? प्रतिगामी पर। फिर होता है एक समानुपातिक कर प्रणाली। समानुपातिक कर प्रणाली का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है proportional tax system. Proportional tax system इसको बोला जाता है। जैसे आपने अनुपात और समानुपात पढ़े होंगे, ठीक है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन। तो प्रोपोर्शनल टैक्स सिस्टम क्या होता है, इसका मतलब होता है जो मतलब समानुपातिक जो कर प्रणाली है उसमें आय के प्रत्येक स्तर पर समान दर से कर अदा करना पड़ता है। इसमें क्या होता है, आय बढ़ने से कर की राशि में कोई तो वृद्धि होती है, मतलब यहाँ अगर आय इंप्रूव हो रही है तो जो कर की राशि है वो क्या होती है, वो भी यहाँ पे बढ़ते जाती है, परंतु कर प्रतिशत यथावत बना रहता है। ठीक है, कर का जो प्रतिशत है वो यथावत यहाँ पे बना रहता है। चौथा जो प्रकार है वो हमको देखने को मिलता है अवक्रमिक कर प्रणाली। अवक्रमिक का मतलब क्या होता है, डिग्रेसिव टैक्स सिस्टम इसको बोला जाता है। तो यहाँ हमको क्या देखने मिलता है, यदि कर प्रणाली ऐसी हो जिसमें आय के कुछ स्तर तक तो कर की दर में वृद्धि हो, परंतु आय के एक स्तर के बाद जो है कर की दर में जो है कोई वृद्धि नहीं होती, यानी कि क्या हो जाता है वहाँ पे स्थिरता बन जाती है। तो स्थिरता अगर बन जाए जैसे समानुपातिक में होता था, तो इस प्रकार की जो प्रणाली है उसको अवक्रमिक कर प्रणाली कहा जाता है। इसमें प्रगतिशील और समानुपातिक दोनों कर प्रणालियों की विशेषताएं शामिल होती है। तो ये चीज़ हमको देखने को मिलती है यहाँ पे। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन चीज़ें आपको देखने मिली, एक तो होता है कर, एक होता है शुल्क और एक होता है किराया। तो कर क्या होता है, कर का मतलब होता है टैक्स, और टैक्स मतलब हम देखें तो नागरिकों को विभिन्न प्रकार की सेवाएं एवं जो सुविधा है उसको प्रदान करने के बदले गवर्नमेंट के द्वारा क्या होता है, गवर्नमेंट के द्वारा नागरिकों से क्या किया जाता है, एक शुल्क लिया जाता है। उस शुल्क को हम क्या बोलेंगे, कर बोलेंगे। गवर्नमेंट के द्वारा नागरिकों से क्या किया जाता है, एक शुल्क लिया जाता है, तो उसको हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, कर बोलेंगे, यानी कि टैक्स बोलेंगे। अब शुल्क क्या होता है, शुल्क मतलब होता है ड्यूटी, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, ड्यूटी। तो अप्रत्यक्ष रूप से लाभान्वित होने के कारण जब कोई कर लिया जाता है, अप्रत्यक्ष रूप से मतलब इनडायरेक्ट तरीके से हम बोलें तो उसे हम शुल्क कहते हैं। जैसे कि हम बात करें यहाँ पे तो उत्पाद शुल्क हमको देखने को मिलता है, ठीक है, सीमा शुल्क देखने को मिलता है, तो ये क्या है, ये एक प्रकार के शुल्क देखने को मिलते हैं। तीसरा होता है किराया, जिसे हम बोलते हैं फ़ी, ठीक है, फ़ीस को बोला जाता है। जब किसी सेवा के बदले में कोई शुल्क लिया जाता है तो उसे किराया बोला जाता है। तीनों में अलग अलग सिस्टम यहाँ पे कर अलग होता है, शुल्क अलग होता है और किराया अलग होता है। तो कर आप समझ गए होंगे, कर मतलब क्या होता है, नागरिकों को विभिन्न प्रकार की सेवाएं एवं सुविधाएं प्रदान करने के लिए गवर्नमेंट या सरकार के द्वारा नागरिकों से कुछ शुल्क लिया जाता है, वो टैक्स कहलाता है या कर कहलाता है। शुल्क का मतलब जो होता है इनडायरेक्ट तरीके से लाभान्वित होने के कारण यहाँ पर शुल्क लगाया जाता है, जैसे उत्पाद शुल्क, सीमा शुल्क, और किराया जो होता है कुछ सेवा के बदले में यहाँ पे इसको लिया जाता है। तो ये हमने तीनों चीज़ें देखे हैं। उसके बाद आप देखिए दो दो कॉन्सेप्ट आपको और देखने मिलेंगे जिनका नाम है यहाँ पे, एक तो होता है करापात, करापात मतलब इंसिडेंस, और एक होता है इम्पैक्ट। इम्पैक्ट मतलब होता है, इम्पैक्ट मतलब कराघात होता है, ठीक है। तो इसको मैं समझाता हूँ अभी। एक इंसिडेंस होता है और एक होता है इम्पैक्ट होता है। तो करापात का मतलब क्या होता है, जिस बिंदु पर जहाँ पर कर लगता है, मतलब कर जहाँ पे लगाया जाता है वो क्या कहलाता है, करापात, है ना। और यदि किसी वस्तु पर वेट, वेट मतलब वैल्यू एडेड जो टैक्स होता है, वेट में वृद्धि की जाती है तो इसका करापात दुकानदारों पर होता है। अर्थात यहाँ जो है करापात का एक बिंदु जो है व्यापारी होता है। यहाँ पे करापात का बिंदु क्या होता है, व्यापारी। अब यहाँ पे जिस पर कर लगाया गया है वो हो गया करापात, परंतु यहाँ कराघात का मतलब जो होता है किसी कर के लगाए जाने के पश्चात इसका भुगतान वास्तव में जिसके द्वारा किया जाता है, यानी कि अगर व्यापारी के व्यापारी को कर लगाया गया है तो अगर व्यापारी यहाँ पे दे रहा है तो वो कराघात जो होता है व्यापारी के अंतर्गत आएगा, परंतु अगर इनडायरेक्ट टैक्स है तो वो अन्य किसी व्यक्ति पर वहाँ पे भार हो जाएगा। तो कराघात का मतलब जिसके द्वारा इसका जो है भुगतान किया जाना है, ठीक है, जिसके द्वारा इसको पे किया जा रहा है, जो करा करापात है वो लगाया गया है और लगाने के बाद अगर उसका किसी अन्य व्यक्ति पर भार पड़ता है तो जिस व्यक्ति पर उसका भार पड़ेगा वो कहलाता है कराघात, ठीक है। कराघात मतलब इम्पैक्ट पड़ना और इंसिडेंस मतलब जो होता है करापात होता है। और प्रगतिशील जो हमने पढ़े ऊपर, प्रगतिशील करारोपण को अधिक न्यायपूर्ण माना जाता है क्योंकि इसका जो भार है आय को उत्तरोत्तर वृद्धि के साथ बढ़ता जाता है, यानी कि आय जो इनकम टैक्स है उसकी अगर बात करें, कुछ लोग जो होते हैं प्रगत प्रतिगामी करारोपण को उचित ठहराते हैं क्योंकि जिसकी आय अधिक होगी वह कम कर देगा और इसलिए बचत अधिक होगी यहाँ पे, जो आर्थिक विकास में सहायक होगी। करारोपण यदि अत्यधिक प्रगतिशील हो जाए तो इसके कारण जो है करदाता का कर अववंचन यानी कि जो टैक्स है उसको यहाँ पे चुराने के लिए यहाँ पे प्रोत्साहन मिलता है। तो ये चीज़ें हमको बेसिक तौर पर देखने को मिलती है। अब बात करते हैं कर के प्रकार, यानी कि टाइप्स ऑफ टैक्स हमको देखने मिलते हैं। तो जो कर है, कर से प्राप्त आय जो होती है सार्वजनिक यानी पब्लिक इनकम का एक सर्व सर्वाधिक जो होता है महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है। साथ ही हम देखें तो यहाँ हमको जो है कुछ विभिन्न प्रकार की चीज़ें देखने को मिलती है, जिसके अंतर्गत हम देखें भारतीय कर प्रणाली। इसमें देखिए आपको दो चीज़ें देखने को मिलती है, एक तो करापात एवं कराघात के आधार पर, ठीक है, मतलब जिस व्यक्ति पर लगाया गया है और जिस व्यक्ति के द्वारा इसको पे किया जा रहा है उसके आधार पर यहाँ पर दो कैटेगरी है, और एक और है यहाँ पे अधिकार क्षेत्र के आधार पर। तो पहले हम देख लेते हैं करापात मतलब इंसिडेंस और इम्पैक्ट के आधार पर यहाँ पे कर के जो प्रकार है वो दो होते हैं, एक तो होता है प्रत्यक्ष कर और एक होता है अप्रत्यक्ष कर। तो प्रत्यक्ष कर का मतलब होता है Direct Tax और अप्रत्यक्ष कर का मतलब होता है इनडायरेक्ट टैक्स। तो देखिए प्रत्यक्ष कर में जिस पर कर आरोपित किया गया हो उसी से यहाँ पे कर को वसूला जाता है, तो इसको क्या बोला जाता है, इसे बोला जाता है प्रत्यक्ष कर, यानी Direct Tax इसको बोला जाता है। फिर होता है अप्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष कर का मतलब होता है जिस पर जो कर है, कर को आरोपित किया गया हो उससे ना वसूल कर, मतलब जो जिस व्यक्ति पर आरोपित किया गया उससे ना वसूल कर किसी अन्य व्यक्ति से अगर वसूला जाता है, मतलब यहाँ पे करा करापात अलग होता है और कराघात अलग होता है, दोनों मतलब जिस पर लगाया गया वो यहाँ पे प्रभावित नहीं होगा, दूसरा व्यक्ति प्रभावित हो रहा है, तो इसको क्या बोला जाता है, अप्रत्यक्ष कर इसको बोला जाता है। अब इसी में हम देखें तो क्षेत्राधिकार के आधार पर इसको बांटा गया है अलग अलग भागों में, जैसे केंद्रीय कर होता है, राज्य कर होते हैं, स्थानीय कर होते हैं। तो केंद्रीय कर के अंतर्गत लगभग पंद्रह टैक्स आपको देखने मिलेंगे, राज्य कर के अंतर्गत आपको लगभग बीस देखने को मिलेंगे, स्थानीय कर के अंतर्गत आपको यहाँ पर कुछ जो है टैक्स देखने को मिलेंगे। तो केंद्रीय कर में आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, केंद्रीय कर की अगर बात करें यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे आयकर देखने को मिलता है, निगम कर देखने को मिलता है, उसके साथ ही हम देखें तो पूंजी लाभ कर देखने को मिलता है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क देखने को मिलता है, सेवा शुल्क, केंद्रीय बिक्री कर, सेवा शुल्क, उसके बाद अन्य कर हमको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब राज्य कर की अगर बात करें तो राज्य कर में हम देख सकते हैं, देखिए बिक्री कर या फिर वैल्यू एडेड टैक्स इसको बोला जाता है, शराब पर उत्पादन उत्पादक शुल्क देखने को मिलता है, अफीम व अफीम के उत्पादों के उत्पादों पर जो उत्पाद शुल्क औषधि उपयोग हेतु देखने को मिलता है, भू राजस्व कर, कृषि आय पर कर देखने को मिलता है, अचल संपत्ति पर कर और अन्य कर यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसके अलावा स्थानीय कर में देखें तो संबंधित जो राज्य है उसकी व्यवस्था के आधार पर ये निर्धारित किए जाते हैं, तो ये डिफाइन नहीं होते, ये करंट में जहाँ पे लगाना होता है, जब लगाना होता है तब इसको जो है डिफाइन कर लिया जाता है। इसमें हम देखें तो हमको जो है नेक्स्ट क्या देखने को मिलता है, देखिए कुछ जो प्रकार है कर के, यानी कि कर के जो दो महत्वपूर्ण प्रकार है जिसके अंतर्गत देखें प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर देखने को मिलते हैं। प्रत्यक्ष मतलब Direct Tax और अप्रत्यक्ष मतलब इनडायरेक्ट टैक्स। तो प्रत्यक्ष कर हम देख सकते हैं, प्रत्यक्ष कर का मतलब क्या होता है, यहाँ पे जब कर चुकाने का दायित्व है, दायित्व को हम क्या बोलेंगे, दायित्व मतलब जिसके ऊपर उत्तरदायित्व इसका होता है, जिसे हम बोलते हैं यहाँ पे कराघात। कराघात मतलब जिस जो इम्पैक्ट हो रहा है, यानी कि इम्पैक्ट जिस पर होता है। और कर का भार, कर का भार मतलब जो होता है एक प्रकार से भार अगर बोले तो हम इसको करापात बोल सकते हैं, ठीक है। एक होता है करापात और एक होता है कराघात। तो हमने ऊपर देखे हैं ठीक है, एक होता है इंसिडेंस और एक होता है इम्पैक्ट। तो इंसिडेंस जिस पर हुआ है उसी के द्वारा अगर जो इम्पैक्ट पड़ा जा रहा है उसी व्यक्ति पर, तो उसको बोलेंगे प्रत्यक्ष कर। मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कर चुकाने का जो दायित्व है तथा कर का जो भार है एक ही बिंदु पर होता है, तो उसे उस कर को प्रत्यक्ष कर बोला जाता है। दूसरे हम इसको बोलें दूसरे शब्दों में तो यदि किसी कर का प्राथमिक भार अर्थात कर की जो राशि है जमा करने का दायित्व जिस व्यक्ति या संस्था पर हो और अंतिम रूप से कर उसी व्यक्ति या संस्था द्वारा चुकाया जाता हो, तो इस इसको हम क्या बोलेंगे, प्रत्यक्ष कर बोलेंगे। तो इसके अंतर्गत हमको अलग अलग प्रकार से यहाँ पे कर देखने को मिलते हैं। जैसे मुख्य रूप से अगर देखें तो हमको यहाँ पे आयकर देखने को मिलता है, निगम कर की अगर बात करें निगम कर भी हम इसके अंतर्गत प्रत्यक्ष कर में देखने मिलता है, व्यय कर भी इसके अंतर्गत देखने मिलता है। साथ में बात करें तो संपत्ति कर देखने को मिलता है, उसके बाद संपदा शुल्क देखने को मिलता है। उपहार की बात करें तो उपहार भी आप एक प्रकार का जो है प्रत्यक्ष कर के रूप में आता है, ब्याज कर भी देखने को मिलता है। तो ये सभी कर क्या है, प्रत्यक्ष कर की श्रेणी में आते हैं। और प्रत्यक्ष कर जो है भारत के कर राजस्व में, भारत के कर राजस्व में पचपन प्रतिशत पचपन प्रतिशत का योगदान करते हैं। प्रत्यक्ष करों की प्रकृति अदायगी की योग्यता के सिद्धांत पर आधारित होती है। जितनी अधिक आय होगी प्रगतिशीलता के अनुसार उतना ही अधिक कर उसको देना पड़ेगा। तो प्रत्यक्ष करों की जो प्रवृत्ति होती है वो हमेशा प्रगतिशील यहाँ पर देखने को मिलती है। उसके बाद अप्रत्यक्ष कर मतलब जिस व्यक्ति के द्वारा, मतलब जिस व्यक्ति पर उसका लगाया जाता है और भार और कोई सहन करता है तो उसे अप्रत्यक्ष कर बोलते हैं। जैसे जीएसटी मुख्य रूप से जो है अप्रत्यक्ष कर है, जिसके अंतर्गत बहुत सारे टैक्स को यहाँ पर सम्मिलित कर लिया गया है। तो ये चीज़ हमको यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये अलग अलग प्रकार से हम देख सकते हैं किसके अंतर्गत प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर। तो पहले हम विस्तार से बात करेंगे प्रत्यक्ष कर के बारे में। तो प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के कर हमको देखने को मिलते हैं, जैसे कि आयकर की बात कर लेते हैं, निगम कर की, व्यय कर की, संपत्ति कर, संपदा शुल्क, उपहार कर और ब्याज कर। तो ये सभी कर हमको देखने को मिलते हैं, जिसमें से हम कुछ इंपॉर्टेंट जो है वो हम यहाँ पे देख लेंगे। जैसे आयकर आपका सबसे इंपॉर्टेंट है, आयकर मतलब इनकम टैक्स इसे बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, इनकम टैक्स इसको बोला जाता है। तो किसी व्यक्ति विशेष की जो शुद्ध आय है, ठीक है, जो व्यक्ति की शुद्ध आय होती है उस पर जो टैक्स लगता है उसे क्या बोलेंगे, उसे बोलेंगे यहाँ पे इनकम टैक्स, यानी कि आयकर इसको बोला जाता है। और आयकर जो स्रोत है उसके अंतर्गत हम देखें तो क्या क्या चीज़ देखने मिलती है, एक तो वेतन देखने मिलता है, दूसरा व्यापार देखने मिलता है, या फिर कोई व्यवसाय या प्रोफेशन है वो हमको देखने मिलता है। तो इन सभी से जो आय होगी उसका ये स्रोत माना जाता है। संपत्ति से आय हो रही, ब्याज से प्राप्ति हो रही, लाभांश यानी डिविडेंड्स जो होता है उसमें सम्मिलित किया जाता है। और एक और देखने को मिलता है सीबीडीटी। सीबीडीटी मतलब होता है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अंतर्गत आयकर विभाग द्वारा इसकी वसूली संभव होती है आयकर के संबंध में, ठीक है। और यहाँ पे वर्तमान की अगर बात करें तो वर्तमान में पूरे जो आयकर दाता है उसमें से लगभग तीन दशमलव पाँच प्रतिशत लोग ही कर दाता है। मतलब इतने प्रतिशत, सौ प्रतिशत में से सौ प्रतिशत को यहाँ कर देना चाहिए, परंतु यहाँ मात्र तीन दशमलव पाँच प्रतिशत लोग ही क्या देते हैं, आयकर को यहाँ पे चुकाते हैं। और भारत जैसे विकासशील अर्थव्यवस्था के दृष्टिकोण से यह संख्या अत्यधिक कम देखने को मिलती है। फिर होता है एक उपहार कर।
उपहार कर का मतलब होता है गिफ्ट टैक्स इसको बोला जाता है। गिफ्ट टैक्स मतलब उपहार देने के लिए, जैसे अगर कोई व्यक्ति, मतलब यहाँ अगर देखें तो कोई व्यक्ति पचास हज़ार पचास हज़ार रुपये से अधिक मूल्य के उपहार प्राप्त करने पर यहाँ पे इस कर को चुकाया जाता है, मौद्रिक मूल्य पर उपहार कर लगाया जाता है। परंतु उपहार कर के अंतर्गत हम देखें तो निम्नलिखित उपहारों को कर से छूट प्राप्त है। जैसे अगर बात करें हम कोई रिश्तेदारों की, मतलब कोई रिश्तेदारों को हम यहाँ पे क्या दे रहे हैं, गिफ्ट। हाँ, जैसे रिश्तेदारों में हम बोल सकते हैं पति पत्नी, पत्नी भाई बहन, अपने माता पिता, इन सभी को दादा दादी से प्राप्त उपहार है, इनको यहाँ पे क्या करते हैं, छूट दी जाती है। विवाह के संबंध में अगर कर मतलब जो उपहार दे रहे हैं तो उसमें भी छूट है। किसी की वसीयत या उत्तराधिकार से प्राप्त संपत्ति पर भी यहाँ छूट होती है और किसी पंजीकृत स्थानीय प्राधिकरण अथवा कोष से प्राप्त उपहार को भी यहाँ पे छूट दी जाती है। फिर बाद में देखें तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में एक चीज़ देखने को मिलती है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में भारत में उपहार कर जो है सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में लाने की संस्तुति दी गई थी और लाने की संस्तुति एक समिति के द्वारा दी गई थी जिसका नाम था कोल्डार समिति। कोल्डार समिति के द्वारा इसकी सिफारिश की गई थी और बाद में उन्नीस सौ अंठानवे में इसको समाप्त कर दिया गया। तो ये चीज़ हमको देखने को मिलती है उपहार कर के बारे में। फिर नेक्स्ट जो है निगम कर देखने को मिलता है। निगम कर का मतलब होता है कॉरपोरेट टैक्स। कॉरपोरेट टैक्स यहाँ पे देखने को मिलता है। एक वित्तीय वर्ष में किसी कंपनी अथवा निगम द्वारा अपने व्यापार में प्राप्त की गई जो शुद्ध वार्षिक आय है, ठीक है, शुद्ध जो वार्षिक आय होती है व्यापार या फिर हम बोल सकते हैं निगम के द्वारा अपने मतलब जो है प्राप्त की गई शुद्ध वार्षिक आय जिसे नेट एनुअल इनकम बोलते हैं, उस पर लगाए जाने वाला जो भी कर होता है, ठीक है, उस पर लगाया जाने वाला जो कर होता है उसको बोला जाता है यहाँ पे निगम कर, और इसे कॉरपोरेशन कर या कंपनी कर भी कहा जाता है। निगम कर देश में व्यापार करने वाली जो घरेलू, मतलब जो कुछ कंपनियाँ घरेलू होती है, साथ में कुछ कंपनियाँ क्या होती है, विदेशी होती है। तो घरेलू और विदेशी कंपनी दोनों प्रकार की कंपनियों पे यहाँ पे लगाया जाता है। इसके अलावा हम देखें तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हमको देखने को मिलती है, यानी कि सरकार ने आर्थिक विकास, निवेश तथा रोजगार सृजन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से 2019 की बात करें तो यहाँ पे देखिए सितंबर 2019 के में जो है कंपनियों के लिए निगम कर की जो आधार है उस पर जो है 30 प्रतिशत से घटाकर 22 प्रतिशत कर दिया। और इसके अतिरिक्त यहाँ पर देखें तो इन कंपनियों को न्यूनतम वैकल्पिक कर, ठीक है, मिनिमम जो अल्टरनेटिव टैक्स है, मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स जिसे हम एम ए टी बोलते हैं, इससे भी छूट दे दी गई है। विनिर्माण के क्षेत्र यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में अक्टूबर 2019 या उसके बाद स्थापित होने वाली जो भी कंपनी है, निगम है, जो कंपनियां शुरू की जानी उनको 31 मार्च 2023 के पहले उत्पादन शुरू करने वाली कंपनियों के लिए निगम कर की जो आधार दर है वो 25 प्रतिशत से घटाकर 15 प्रतिशत कर दी गई है। अब बाद में देखते हैं हम न्यूनतम वैकल्पिक कर। न्यूनतम वैकल्पिक कर क्या होता है, तो यहाँ इसके अंतर संबंध में देखने को मिलता है, इसको एम ए टी बोला जाता है। एम ए टी मतलब मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स इसको बोला जाता है। और ऐसी कंपनियां जिनका निवल लाभ, ऐसी कंपनियां जिसका जो निवल लाभ है वो तो मतलब जो हो वो एक प्रकार से धनात्मक हो, धनात्मक मतलब प्लस पॉइंट पर हो, परंतु सरकार द्वारा दी जाने वाली जो छूट है, सरकार द्वारा दी जाने वाली छूट या रियायतों का लाभ उठाने के बाद यदि निवल लाभ यानी शुद्ध लाभ जो है शून्य हो जाए तो इन्हें जो है कुछ भी निगम कर ना देना पड़े, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, इन्हें शून्य कर वाली कंपनी कहते हैं, मतलब ऐसी कंपनी जो कर नहीं चुका सकती, कर नहीं चुका सकती मतलब जिनके ऊपर कर का भार नहीं रहता। और वित्त मंत्री जो पी चिदम्बरम है उन्होंने संतानवे अंठानवे के बजट में न्यूनतम वैकल्पिक कर को लागू किया था। उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे का जो बजट है इसमें न्यूनतम कर, न्यूनतम वैकल्पिक कर को लागू किया गया था। तो ये तो हो गया एक प्रकार से मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स। उसके बाद एक और कर देखने को मिलता है इनकम, मतलब हमारी प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत, जिसे बोला जाता है पूंजी लाभ कर। पूंजी लाभ कर का मतलब होता है capital gain tax, capital C G T यानी कि कैपिटल गेन टैक्स इसको बोला जाता है। और कोई भी जो प्रतिभूति होती है, सिक्योरिटी होती है, जैसे कि हम बात करें शेयर है या फिर हम बात करें डिबेंचर है, इसके अलावा देखें तो मकान है या फिर अन्य कोई संपत्ति है, जब अपनी जो क्रय लागत है या निर्माण लागत से अधिक मूल्य पर बिकती है तो इससे होने वाले लाभ को पूंजी लाभ कहा जाता है। और यदि कोई प्रतिभूति जैसे कि शेयर है अपने क्रय के एक वर्ष के अंदर बिकती है तो इस पर होने वाला जो लाभ है वो हम देख सकते हैं अल्पकालीन पूंजी लाभ कहलाता है। और इस पर जो कर लगता है उसे भी पूंजीगत पूंजीगत लाभ कर भी बोला जाता है। तो ये हम देखने को मिला, क्या हमको देखने को मिला प्रत्यक्ष कर के संबंध में हमने बहुत सारी चीज़ें इसके बाद हमने पढ़े हैं। देखिए यहाँ हमको एक दो चीज़ें और देख लेते हैं, जैसे कुछ शेयर होते हैं, शेयर के संबंध में दीर्घकालीन पूंजीगत लाभ है, उस पूंजीगत लाभ कर को एस टी टी यानी सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स इसको बोला जाता है, उसे प्रतिस्थापित कर दिया जाता है। इसके अलावा कुछ प्रत्यक्ष कर और देखने को मिलते हैं अन्य, जैसे कि व्यय कर है जिसे एक्सपेंडिचर टैक्स बोलते हैं, तो ये जो कर है वर्ष उन्नीस सौ नवासी में लागू किया गया, 2003 में इसको समाप्त कर दिया गया। फ्रिंज बेनिफिट टैक्स जिसे फ्रिंज एफ बी टी बोला जाता है, और कोई कंपनी अपने कर्मचारियों के वेतन के बदले जो सुविधा देती है उसे सीमांत लाभ कहते हैं, अ, मतलब यहाँ फ्रिंज बेनिफिट कहते हैं, और एवं इस पर लगने वाला जो कर है उसको सीमांत लाभ कर बोला जाता है। फिर देखिए लाभांश वितरण कर जिसे डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स बोला जाता है, 2007-8 में प्रारंभ किया गया। वर्तमान कंपनियों को अपने शेयरधारकों को प्रदत्त लाभांश पर लागू अधिभार और उपकर सहित 15% की दर से डी डी टी जिसे हम डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स बोलते हैं, ये देना होता है। और वर्ष 2020-21 के बजट में इसे हटाकर लाभांश कराधान की क्लासिकल जो प्रणाली है उसको अपनाने का प्रस्ताव किया गया। वस्तु विनिमय कर की बात करें तो कमोडिटी ट्रांजैक्शन टैक्स इसको बोला जाता है, और वस्तु शेयर बाजार जिसे कमोडिटी मार्केट बोलते हैं उसमें वस्तु के लेन देन पर लगने वाले कर को वस्तु शेयर कर कहा जाता है, और इसकी शुरुआत वर्ष 2008 में की गई थी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रत्यक्ष कर थे जिसके बारे में हमने देखा।
आई होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। इसके बाद हमारे अप्रत्यक्ष कर यहाँ देखने को मिलेंगे। फिर हम देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हमने अभी पढ़े हैं। बाकी के जो टॉपिक है हम नेक्स्ट जो क्लास है उसमें देखेंगे। तो हमने देखे हैं कर क्या होता है, ठीक है, कर क्यों लगाए जाते हैं, लोक कल्याणकारी या कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए गवर्नमेंट के द्वारा प्रयास किए जाते हैं और नागरिकों से अप्रत्यक्ष रूप से जो सेवाएं प्रदान करते हैं उसके लिए यहाँ पे ये जो है वसूले जाते हैं। कर आरोपण के जो उद्देश्य है वो हमने देखे, कर प्रणाली के प्रकार देखें, कितने प्रकार की कर प्रणाली होती है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखें, कराघात और करापात क्या होता है, ठीक है। उसके बाद कर के प्रकार देखें जो अलग अलग प्रकार से यानी कि लगाए जाने के आधार पर और अधिकार क्षेत्र के आधार पर देखें। फिर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत प्रत्यक्ष में हमने देखे विभिन्न प्रकार के कर, उसके बारे में हमने विस्तार से यहाँ पर जाना और जो अन्य कर है वो भी हमने देखे। अब बात करेंगे हम नेक्स्ट में अप्रत्यक्ष कर के बारे में। तो आप Telegram जो चैनल है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। विभिन्न प्रकार की जो है चीज़ें यहाँ देखने को मिलेगी आपको पढ़ाई से संबंधित, और MPPSC प्री से रिलेटेड जो न्यू सिलेबस है उसके लिए यहाँ पे जो है टेस्ट सीरीज देखने को मिलती है। तो आप प्ले लिस्ट में जाकर भी उसको देख सकते हैं। डेली के डेली जो है अभी मध्य प्रदेश वाले टॉपिक चल रहा है। उसके बाद आपको अन्य जो सब्जेक्ट है यानी कि बायोलॉजी है, मतलब साइंस है, साइंस से रिलेटेड टॉपिक देखने को मिलेंगे, पॉलिटी है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, economy है, इन सभी चीज़ों की आपको टेस्ट सीरीज देखने को मिलेगी जो कि आपके प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनको भी आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद।